इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल YouTube channel को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।
अभी एक सिद्ध पुरुष हैं हरिद्वार के, उनका टेलीफोन आया। जैसे मैं आज मैं गया था कोयले की खदान देखने वर्मा जी के साथ, सब कुछ बनते देख लिया था, बस कोयले बचा था। देखा, बड़ा आनंद हुआ। भैया ने कई लोग कहे कि वो प्रोजेक्ट बहुत अच्छा है, वो प्रोजेक्ट अच्छा। हमने कहा देखो, हम जिसकी खाते हैं उसी की गाते हैं। निगाही में कथा कर रहे हैं तो निगाही वाला ही प्रोजेक्ट देखेंगे, कितनों बढ़िया हो। हम नहीं, हमारा स्वभाव नहीं है। हाँ, और दोबारा कोई और बुलाएगा तो फिर निगाही नहीं देखेंगे, उसी का देखेंगे। हाँ, खाओ तिवारी जी, ये तो तरीका है भाई, जिसका खाओ उसका खाओ। हम जाएंगे तो बताएंगे बहुत अच्छा। पहली बार हमने फोटो बनाया, हमको फोटो वोटो खींचना नहीं आता। हाँ, बनाया बढ़िया चकाचक, बड़ा आनंद हुआ। ए नव स्थल देखते बना, आप लोग भी देखाइए, बहुत अच्छा है ना। हम लोग तिनसुकिया गए थे तो चाय बनना देखे, 4-5 घंटे में पत्ते से चाय काली होकर के और वो डिब्बा बंद हो जाती। गुरदासपुर गए तो आटा बनना देखे थे, हैं कितनी बड़ी मिल उनकी, चावल बनना। और क्या क्या, अभी दिल्ली में चप्पल बनना देख के आए थे। हमारे एक मित्र हैं, उनकी चप्पल की फैक्ट्री है, जूता कैसे वो फटाफट फटाफट बन जाता है, प्रोसेस थोड़ा लंबा है। फिर गहने बनना भी हमने देखे, देखना चाहिए, दुनिया में है तो कुछ ना कुछ समझ होनी चाहिए, ठीक है, मन को अच्छा लगता है। तो भगवान भी मेरे खूब देखते हैं, भगवान खूब देखते हैं। ये ठाकुर जी का ब्याह हुआ, आए और आनंद का क्षण, बड़ा आनंद। मैं आपसे चर्चा कर रहा था, जीने के लिए बहुत सामान नहीं चाहिए, जीने के लिए सोच बड़ी व्यवस्थित चाहिए।
हमको यह विचार करना होगा कि हम जो यात्रा कर रहे हैं उससे हम कितने संतुष्ट और सुखी हैं। किसी को कोई सुखी नहीं कर सकता यदि वो स्वयं न होना चाहे। मनुष्य स्वयं सुखी होता है और स्वयं से स्वयं दुखी होता है। कोई किसी को सुखी दुखी नहीं कर सकता। घर वालों को आप चाहें कि वो सुखी हो जाएं, उनकी अलग परिभाषा है। छोटी छोटी बात में आदमी सुख दुख को परिभाषित कर लेता है। नहीं नहीं, छोटी छोटी बात में। आप आगे दर्शन करेंगे, भगवान वन में चले, भगवान शयन कर रहे थे कुशा की साथरी पर, तो निषाद जी देखकर रोने लगे, कहने लगे कैकेयी मैया ने अच्छा नहीं किया, सुख लेने के समय भगवान को दुख दे दिया। लक्ष्मण भैया ने समाधान किया, काहू न को सुख दुख कर दाता। कोई किसी को न सुखी कर सकता है, न कोई किसी को दुखी कर सकता है। मनुष्य अपने कर्मों से सुखी होता है और अपने कर्मों से दुखी होता है। आप किसी को सुखी नहीं कर सकते, आप किसी को दुखी नहीं कर सकते। जब आदमी पैसा कमाने लगता है ना, तो वो धीरे धीरे ये सोचता है कि हम पैसवा कमा के और अपने घर वालन के भी सुखी कर दें। एक बड़ी प्रत्यक्ष घटना आपको सुनाऊं। हमारे एक मित्र अपने गांव में रहने वाले पूज्य पिताजी को मारुति कार खरीद के दे दिए। इसके पहले वो साइकिल पर चलते थे। गांव गए तो हम उनको प्रणाम करने गए, नई गाड़ी थी। हमने कहा बाबूजी अब तो बाजार जाए के आराम हो गए। कहन हाँ देखन एगो है गाड़ी घर में बांध गई बाना, जितना में सब्जी आवत रहला उतना में तकर पंचर बनता। अब हम आए कानपुर तो अपने मित्र को बोले यार तुम काहे लिए गाड़ी दे आए, बाबूजी ऐसा ऐसा बता रहे थे। कहना हम सोचे कि साइकिल से जाते हैं वो सुखी हो जाएंगे, लेकिन वो तो जब जाते तो गाड़ी की बुराई करते रहते हैं। हमने कहा देखो भैया, वृद्धावस्था में वो जैसे प्रसन्न रहे वैसा रहने दो, अपनी सोच की प्रसन्नता देकर उनको दुखी करने का प्रयास न करो। किसी को, बच्चों को छोड़, परमात्मा को, जगत के जीव को उसके हिसाब से सुखी रखिए।
अपने हिसाब से न रखिए। सुख की मित्रों माताओं अपनी अपनी सबकी परिभाषा है, किसी को नहीं। गुरुदेव भगवान वशिष्ठ जी से चक्रवर्ती जी ने निवेदन किया, कब कान के बाल श्वेत देखे तब सरकार आज्ञा हो तो राम जी को युवराज पद पर बैठा दिया जाए, उसका मुहूर्त बताने की कृपा करें। गुरु जी बोले, राजन जब राम जी बैठ जाए तब मुहूर्त है। बेग विलंब न करिय नृप साजिय सबुई,
समा
सुदिन सुमंगल तब ही जब राम होही।
सुमंगल जुबरा
सुंदर दिन तभी, घड़ी मंगल तभी, जब राम जी युवराज पद पर बैठ जाएं। गुरुजी ने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि गुरुजी जानते हैं कि यदि अभिषेक की चर्चा होगी तो महाराज की विदाई भी होगी। गुरु वशिष्ठ भगवान तीन पीढ़ियों के सदगुरु हैं, तो वो त्रिकालज्ञ हैं, ब्रह्म के अवतरण तक उनको रहना है। गुरु जी लोग सब जानते हैं हो कब का होगा, लीला है सब। अगले दिन प्रातर्वेला का मुहूर्त चक्रवर्ती जी ने मन में बना लिया। कहा, प्रभु आप उपदेश करें राम जी को, बहू जी को, संयम बरतें, रचना बनाई जाए, सौंदर्य साधा जाए। यहां भी एक बात है, सोचना हमारा काम है, पूरा करना परमात्मा का व्यवहार है। हम सोचने में स्वतंत्र हैं, पूरा करने में नहीं। हम मकान के निर्माण में स्वतंत्र हैं, गृह प्रवेश तक रहेंगे इसके लिए हम स्वतंत्र नहीं। ये तो ही जानते हैं कि कब तक क्या होगा। कई प्रोजेक्ट पूरे हो जाते हैं, कई जीवन के प्रोजेक्ट अधूरे रह जाते हैं। इसलिए एक निश्चित वय प्राप्त होते ही जब हम समझ लें हमारे सब लक्ष्य पूर्ण हो गए, तो अपने प्रोग्राम को समेटने का प्रयास करना चाहिए।
आप में से जो लोग जहाज में यात्रा करते होंगे, एयर होस्टेस जब प्लेन लैंड करता है, उतरता है, तो बोलती हैं कि जो काम आपने कंप्यूटर पर किया है उसको लॉक करना न भूलें, कहीं वो इरेज न हो जाए। आप काम कर रहे हैं वो समाप्त हो जाए, फिर आपको उलझन हो। उसी प्रकार मनुष्य के जीवन में हम बहुत काम करें, परंतु काम के साथ साथ उसको समेटने का भी अभ्यास करें। ये होगा कैसे? ये मन से होगा। मन से ही पूरे प्रोजेक्ट को समेटना पड़ेगा। मन ही तो हलचल देता है ना। कबीर बाबा कहते हैं, मन की तरंग मार लो बस हो गया Bhajan.
Bhajan
केवल मन की तरंग माने हलचल रोकना है। तो चक्रवर्ती जी ने अनुमति ली, गुरु जी ने कुछ कहा नहीं। सुदिन सुमंगल तब ही जब जब ही राम हो, मुहूर्त बना दिया गया, रचना बनाई गई।
युवराज
भगवान ने देवताओं को जगाया, कुछ करिए। तपस्या कराया नहीं जाता, तपस्या करी जाती है। मैं बार बार कहता हूं, किसी को पढ़ाया नहीं जाता है, पढ़ाई करी जाती है। कथा सुनाई नहीं जाती है, कथा सुनी जाती है। समझाया नहीं जाएगा, समझा जाता है। बात एक बार समझ में आ गई तो मंगल हो जाएगा। रचना सारी बन गई। देवताओं ने मां सरस्वती का आवाहन किया। सरस्वती जी आई तो पहले तो मना कर दी, इतना आनंद हो रहा श्रीवध में, मैं उत्पात नहीं करूंगी, लोग मेरी निंदा करेंगे, प्रसन्नता में दुख। देवताओं ने पढ़ाया, हे सरस्वती जी, भगवान सुख दुख से परे हैं। माई माई माई, सुख दुख से परे हैं परमात्मा। और जीव के जीवन में सुख दुख तो लगा ही रहता है। आगे जब भगवान की कथा लिखी जाएगी तो लोग आपकी प्रशंसा करेंगे।
देवताओं के मंगल हेतु, असुरों के संहार के निमित्त, धरती के भार को उतारने के लिए, यज्ञ रक्षार्थ, साधुजनों के मंगल भाव हेतु माँ सरस्वती अपनी विघ्नेश्वरी स्वरूप से आई और कैकेयी जी की जो दासी मंथरा है, मंदमती है, उसकी मति को फेर गई। कैकेयी का जैसे ही संपर्क भया माँ मंथरा जी से, मंथरा मैया का संपर्क हुआ बड़ी माँ कैकेयी अम्बा से। अरे सत्संग भया, बुद्धि पलटी। देखिए, मंथरा माँ धाय माँ है। भरत भैया को मंथरा जी ने निज जननी जैसा पालन पोषण दिया है। उनका स्वार्थ है कि यदि कैकेयी इस पद पर बैठ जाएंगी, राजमाता हो जाएंगी, तो मेरा भी ओहदा बढ़ जाएगा। अब ये राजमाता कब होगी? जब इनके कोख से जन्म लिए पुत्र भरत जी युवराज पद पर बैठ जाएं। जीवन में इस बात का सदैव स्मरण रखना चाहिए कि हम मार्गदर्शन किससे ले रहे हैं, हमारे कान में सुझाव किसका आ रहा है। सुझाव जो भी देगा वो दो पत्ती अपनी बचा के चलेगा। मेरा भी इसमें शेयर हो, कुछ मेरा भी लाभ हो। इसलिए अपने जीवन स्तर के नीचे के व्यक्ति का सुझाव कदापि नहीं स्वीकार करना चाहिए और न अवसर दे कि ऐसा वो करे।
इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।